हिंद साथियों, स्वागत है आपका सेल्फ स्टडी क्लासेस विश्वमित जैन यूट्यूब चैनल में। तो साथियों, स्टार्ट हो चुका है आज का ये सेशन। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दें, है ना, और वीडियो को अपने मित्रों तक शेयर कर दें, अपने ग्रुप में शेयर कर दें। और दोस्तों इसी प्रकार से अपना रोज सेशन होता है रात्रि नौ बजे। और हिंदी साहित्य में दोस्तों आपको self study classes app download कर लेना है। ऐप डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से सेल्फ स्टडी क्लासेस। यहाँ पर बैच स्टार्ट हो चुका है हिंदी साहित्य का सेकंड बैच, है ना। और दोस्तों यहाँ पर ट्रिकी कोर्स, विस्तृत अध्ययन, टेस्ट सब कुछ मिलने वाला है। और बढ़िया तरीके से दोस्तों क्या हो जाएगा, बढ़िया तरीके से रश्मि जी मकर संक्रांति के अवसर पर टॉप थ्री विनर्स के लिए ये हिंदी साहित्य की व्याकरण टेस्ट सीरीज यहाँ पर टेस्ट प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी, जिस पर आपको व्याकरण की टेस्ट सीरीज दोस्तों बिल्कुल फ्री में मिलने वाली है। चौदह जनवरी को भूलना नहीं है, इस टेस्ट सीरीज को जरूर देना है। ये टेस्ट सीरीज आपकी सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप पर होगी, ठीक है। तो सभी लोग आ चुके हैं, बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी को धन्यवाद। एक क्लास अपनी वो रुक गई थी, कोई बात नहीं, अपन फिर से शुरू हो गए हैं, है ना। ऐप आपको जरूर डाउनलोड कर लेना है, जहां पर हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स मात्र बारह सौ रुपए में दोस्तों अभी पचास परसेंट ऑफ में आपको मिल रहा है, ठीक है। हिंदी साहित्य टेस्ट सीरीज आप पांच सौ रुपए में परचेस कर सकते हो, ठीक है। हिंदी संस्कृत का दोस्तों तीन सौ उनसठ रुपए में और हिंदी व्याकरण की टेस्ट सीरीज पांच सौ रुपए में परचेस कर सकते हो, ठीक है। तो ये टेस्ट सीरीज जिनको लगाना है वो परचेस कर सकते हैं। और आज का सेशन स्टार्ट हो चुका है, है ना। सभी लोग आ चुके हैं, वीडियो को लाइक कर देना, है ना। और फटाफट से आज का पहला प्रश्न आपको बताना है कि इन कवियों में कौन सा कवि अष्टछाप से संबंधित नहीं है, यानी कि प्रश्न क्रमांक एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस का आंसर आपको चयन कर लेना है। उत्तर क्या हो जाएगा, इन कवियों में कौन सा कवि? अष्टछाप के बारे में तो सभी लोग जानते कि नहीं जानते? बोले सर अष्टछाप के बारे में तो जानते हैं, है ना, ठीक है। तो एक सौ इक्कीस इन कवियों में कौन सा कवि अष्टछाप से संबंध नहीं है? उत्तर हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा कुंभन दास तो हैं, सूरदास हैं, कृष्णदास हैं, लेकिन कौन नहीं है? केशव दास। ये दास का चक्कर कंफ्यूज कर देता है सभी लोगों को, है ना। और यहाँ छीत स्वामी अगर दिया होता तो सब लोग छीत स्वामी जिनने नहीं पढ़ा था लगा देते, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना। केशवदास अष्टछाप कवियों में शामिल नहीं है। ये वही केशवदास हैं दोस्तों जिन्हें रीतिकाल का प्रवर्तक माना जाता है। याद रख लेना, ये वही केशवदास हैं जिनकी रचना रामचंद्रिका, रामचंद्रिका जिसे छंदों का अजायब घर कहा जाता है। ये वही केशवदास हैं दोस्तों जिनकी रचना विज्ञान गीता, है ना, रसिक प्रिया और कवि प्रिया मानी जाती है। कवि प्रिया इनका अलंकार ग्रंथ माना जाता है, रसिक प्रिया इनका रस ग्रंथ माना जाता है और ये लक्षण ग्रंथ माने जाते हैं। ये भी आपको याद रख लेना। और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है।
तुलसीदास कृत विनय पत्रिका की रचना किस भाषा में की गई है? तुलसीदास कृत विनय पत्रिका की रचना किस भाषा में की गई है? प्रश्न क्रमांक 122 का उत्तर आपको चयन कर लेना है। अवधि में, खड़ी बोली हिंदी, ब्रज भाषा या फिर मैथिली में? तो उत्तर क्या हो जाएगा? विजय जी, उत्तर बताना 122 का। विनय पत्रिका की रचना किस भाषा में की गई है? तो अपन ने पढ़ा था तुलसीदास को, मैंने कई बार आपको बताया है कि तुलसीदास की 12 प्रमाणिक रचनाएं मानी जाती हैं और जिन 12 प्रमाणिक रचनाओं में से आपने पता होगा कि जिनमें राम और मंगल आए, जिनमें राम और मंगल आए वो अवधि की, और जिनमें राम और मंगल ना आए वो ब्रज भाषा की, है ना। तो बिल्कुल सरल हो जाता है। बोले सर विनय पत्रिका की बात करोगे तो विनय पत्रिका ब्रज भाषा में है, ब्रज भाषा, और सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और आपको पता है कि रीति काल भक्ति काल में ब्रज भाषा अपने काव्य के रूप में चरम सीमा पर थी दोस्तों। वो तो इसकी दम टूट गया कब? जब ये पहुंची आधुनिक काल में। द्विवेदी युग जैसे काल में महावीर प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी को समर्थन दिया, खड़ी बोली को समर्थन दिया, खड़ी बोली को, है ना। तब इसका दम घुटने लगा ब्रज भाषा का और काव्य की भाषा बन गई कौन? खड़ी बोली, खड़ी बोली, है ना। तो यहां पर ब्रज भाषा आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, केशवदास की किस रचना की गणना लक्षण ग्रंथ के अंतर्गत की जाती है? लक्षण ग्रंथ बताना, लक्षण ग्रंथ है, है ना, लक्षण ग्रंथ बताओ सभी लोग। धर्मेंद्र जी, केशवदास की किस रचना की गणना लक्षण ग्रंथों में? लक्षण ग्रंथ आपने पढ़ा होगा कि रीति काल में लक्षण ग्रंथ लिखे गए, जिनमें दोस्तों संस्कृत की रीति को यथावत अपनाया गया, है ना, वो कहलाते लक्षण ग्रंथ, जिनमें अलंकार रस आदि का उचित वर्णन, उचित दोस्तों समावेश किया गया, वो कहलाते रीति ग्रंथ, लक्षण ग्रंथ, है ना। केशवदास की किस रचना की गणना लक्षण ग्रंथों में की जाती है? और प्रश्न क्रमांक 123 है और 123 का आंसर आपका हो जाएगा। मैंने अभी आपको बताया था कि दोस्तों एक अलंकार ग्रंथ है, अलंकार ग्रंथ है कौन सा? केशवदास का कवि प्रिया, कवि प्रिया केशवदास का अलंकार ग्रंथ है। और दोस्तों कवि प्रिया यानी कि डी नंबर, कवि प्रिया यानी कि डी नंबर, इसे लक्षण ग्रंथ माना जाता है। और डी नंबर जिन्होंने चयन किया उनका आंसर बिल्कुल सही है, है ना, उनका बिल्कुल सही आंसर है D number. Very good answer, D number, D सही हो जाएगा। रश्मि जी डी नंबर सही होगा। कवि प्रिया इनका लक्षण ग्रंथ है। चौरासी वैष्णव की वार्ता का लेखक कौन है? चौरासी वैष्णव की वार्ता, बोले सर चाहे दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता की बात कर लो, चाहे चौरासी वैष्णव की वार्ता कर लो, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन के स्रोत माने जाते हैं चौरासी वैष्णव की वार्ता। दो सौ वैष्णव की वार्ता, भक्तमाल, है ना, ये दोस्तों हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन के स्रोत माने जाते हैं। जब हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा गया, सबसे पहले गार्सा दतासी ने प्रयास किया दोस्तों, है ना, इस्तेवार दाला लेते तो हिंदू हिंदुस्तानी के माध्यम से। और दोस्तों ये फ्रेंच विद्वान थे, इन्होंने फ्रेंच भाषा में इस ग्रंथ की रचना की। लेकिन इस ग्रंथ की रचना आपको पता है कि हिंदी साहित्य के लेखन स्रोत के आधार पर की। वो स्रोत कौन कौन से थे तो अपन पढ़ते हैं दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता, है ना, चौरासी वैष्णव की वार्ता, भक्तमाल, इनको पढ़ लेते हैं। और चौरासी वैष्णव की वार्ता के जो लेखक हैं वो माने जाते हैं गोकुलनाथ। कौन माने जाते हैं? गोकुलनाथ। यानी कि आपका उत्तर हो जाएगा विकल्प नंबर आ नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, आ नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। बरबे रामायण किसकी रचना है? बहुत बढ़िया प्रश्न है दोस्तों। बरबे रामायण यानी कि 125 का आंसर, 125 का उत्तर बता। मैंने आपसे पूछा है कि रामचरितमानस किसने लिखी? बोले सर रामचरितमानस लिखी किसने? तुलसीदास ने। अब रामचरितमानस अगर इन्होंने लिखी है तो इन्होंने बार बार रामायण पढ़ी होगी कि नहीं पढ़ी होगी? जल्दी बताओ। बोले सर अगर इन्होंने रामचरितमानस लिखी, अगर नहीं लिखी ही है, इन्होंने रामचरितमानस लिखी है तो इन्होंने बार बार रामायण पढ़ी होगी। और बार बार पढ़ी तो बरबे रामायण, बरबे रामायण यानी बार बार रामायण किसने पढ़ी? बोले सर तुलसीदास ने, है ना। याद रख लेना, इन्होंने रामचरितमानस की रचना की और रामचरितमानस की रचना दोस्तों इन्होंने कर दी, तो इन्होंने बार बार रामायण पढ़ी तुलसीदास जी ने, है ना। आपको पता होगा रत्नावली ने कह दिया कि इतनी भक्ति श्री राम के चरणों में लगाओगे, इतना प्रेम आप श्री राम से करोगे तो भव सागर से तार तर हो जाओगे। बोले हत तेरी की, छोड़ दिया पूरा, है ना, छोड़ दिया और निकल गए, निकल गए और पहुंचे भैया कहां? बोले चित्रकूट के घाट पे भाई संतन की भीड़, तुलसीदास चंदन घिसे तिलक देत रघुवीर, है ना। कृष्ण की सरस क्रीड़ाओं का वर्णन करने वाला प्रख्यात ग्रंथ कौन सा है? कृष्ण की सरस क्रीड़ाओं का वर्णन करने वाला बताना है, उत्तर क्या हो जाएगा? 126 का आंसर चयन करना है, सभी लोग चयन करेंगे, उत्तर क्या होगा? कृष्ण की काव्या गोस्वामी, कहां डाउट है आपको? कृष्ण की सरस क्रीड़ाओं का वर्णन करने वाला प्रख्यात ग्रंथ कौन सा है? 126 और 126 में आपका उत्तर हो जाएगा कृष्ण की सरस, सरस बताना है, उत्तर क्या हो जाएगा? सरस क्रीड़ाओं का वर्णन करने वाला, सरस क्रीड़ाओं का वर्णन करने वाला जो ग्रंथ है वो ग्रंथ का नाम क्या है? वो ग्रंथ का नाम क्या है? सरस क्रीड़ाओं का वर्णन करने वाला जो ग्रंथ है वो दोस्तों ग्रंथ है कौन सा? गीत गोविंद। कौन सा ग्रंथ है? गीत गोविंद, यानी कि बी नंबर गीत गोविंद गीत गोविंद है ना, इसको याद रख लेना, ये जयदेव की कृति मानी जाती है। एक रचना पूछी जाती है राग गोविंद, एक रचना पूछी जाती है गीत गोविंद। तो बोले सर इनमें अंतर क्या है, इसको याद कैसे करेंगे? राग गोविंद और गीत गोविंद में कई बार कंफ्यूज होते हैं। तो मैंने कहा कि गीत गोविंद के गाते हैं तो जय बोलते हैं, और राग किया था गोविंद से किसने? मीराबाई ने राग किया था गोविंद से, तो राग गोविंद मीराबाई, गीत गोविंद जयदेव। कृष्ण की सरस क्रीड़ाओं का वर्णन मिलता है किसमें? गीत गोविंद, और गीत गोविंद जयदेव की कृति है। सूरदास के संबंध में जानकारी का आधार ग्रंथ मुख्यतः कौन सा है? सूरदास के संबंध में बताना है दोस्तों, सूरदास है ना, सूरदास वात्सल्य के चितेरे कवि कहे जाते हैं। और 127 का उत्तर हमें बताना है, उत्तर क्या हो जाएगा? ये क्वेश्चन पढ़ भी लिया था है ना रमेश पांडे जी, उत्तर क्या होगा? उत्तर क्या होगा? सभी लोग चयन करेंगे। और सूरदास के संबंध में जानकारी का आधार जो ग्रंथ है वो अपन ने पढ़ लिया, पढ़ लिया किसने? सोनू सिंह जी। प्रश्न क्रमांक 127 और 127 का आंसर हो जाएगा बा, बा यानी कि चौरासी वैष्णव की वार्ता, और बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। सोनू सिंह ने कहा कि तुलसीदास मेरे फेवरेट कवि हैं। तुलसीदास क्या है? फेवरेट कवि हैं। ऐसा ही दोस्तों आपको पता है रामचंद्र शुक्ल ने, रामचंद्र शुक्ल जो प्रभावित थे, सबसे ज्यादा प्रभावित थे रामचरितमानस से, है ना। कौन? रामचंद्र शुक्ल। उन्होंने भी कहा था कि तुलसीदास फेवरेट कवि हैं, है ना। राम रामचरितमानस से प्रभावित थे तुलसीदास, ये रामचंद्र शुक्ल जी। आपको पता होगा कि रामचंद्र शुक्ल जी ने ठेका ले रखा था। जब आप हिंदी साहित्य बोले सर हिंदी साहित्य पढ़ो तो रामचंद्र शुक्ल को बाजू में बैठा लो, पता नहीं कौन सा कथन बोल दें, है ना। तो यहां पर आपको बताना नामदेव का संबंध किस प्रवृत्ति से है, नामदेव, नामदेव का संबंध बताना है। और आपको पता है दोस्तों, क्या पता है, जल्दी बताओ क्या पता है? बोले नामदेव पता है, नामदेव का संबंध पता है किससे था, तो किससे था, तो उत्तर बता दो जरा, किससे था? सगुणवाद, बोले सर छोड़ो इसको, मैंने छोड़ दिया। नाथ पंथ, निर्गुणवाद, सूफी मत। अब आपको बताना है प्रश्न क्रमांक 128 आपके पास है और बोले नामदेव की बात करते हो, बोले सर ये निर्गुण, निर्गुणवाद या फिर निर्गुण काव्यधारा से संबंधित थे कौन? नामदेव, है ना। नामदेव यानी कि सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आपका नाम भी निर्गुण नहीं होना चाहिए, निर्गुण, है ना। बोले मेरा नाम तो बोले सर निर्गुण है, गुण ही नहीं है कोई, इसको याद रखो निर्गुणवाद नामदेव, है ना। अगला, परहित सरस धर्म नहीं भाई, परहित सरस धर्म नहीं भाई पंक्ति किस रचनाकार की है? प्रश्न क्रमांक एक सौ उनतीस, एक सौ उनतीस में सभी लोग अंगूठा चला देना, लाइक कर देना। ये क्लास अपनी रोज नौ बजे होती है और धमाकेदार क्लास होती है दोस्तों, जिसमें हम याद तो कम करते हैं, पढ़ते ज्यादा हैं, है ना। वेरी गुड। परहित, परहित सरस धर्म नहीं भाई, ये किसकी है? बोले सर इतनी सरल पूछोगे, मैंने कहा सरल भी पढ़ना है, सरल भी पढ़ना है, तो ये पंक्ति किसकी हो जाएगी? एक सौ उनतीस।
का तुलसीदास। क्या हो जाएगा? तुलसीदास, है ना। ये तुलसीदास हैं चंदन, ये दोस्तों आपको पता है ये तुलसीदास हैं, वही तुलसीदास हैं जो मुर्दा पर बैठकर नदी को पार कर जाते हैं। ये वही तुलसीदास हैं दोस्तों जो सांप को रस्सी समझकर और एक मंजिल चढ़ जाते हैं। ये वही तुलसीदास हैं जिनको वैराग्य हो गया था, तुलसी को वैराग्य हुआ है, राम राम यह जानकी, है ना। ये तुलसीदास जी को याद रख लेना और आ नंबर आपका विकल्प सही हो जाएगा। किस काव्यधारा के अंतर्गत मूर्ति पूजा और अवतारवाद का विरोध किया गया? मूर्ति पूजा और अवतारवाद का विरोध किया गया, ये आपको चयन करना है। 130 का आंसर, 130 का आंसर क्या हो जाएगा सभी लोग बताएंगे। उत्तर को चयन करना है। किस काव्यधारा के अंतर्गत मूर्ति पूजा और अवतारवाद, यानी कि मूर्ति पूजा और मूर्ति पूजा यानी कि निराकार ब्रह्मा, निराकार ब्रह्मा आपको बत, ए, सॉरी, मूर्ति पूजा का विरोध किया गया, अवतारवाद का विरोध किया गया, यानी कि निराकार ब्रह्मा के प्रवर्तन, निराकार ब्रह्मा को मानने वाले थे, तो कौन थे? 130। कंफ्यूज नहीं होना, आपने पढ़ा होगा कि जब जो संत काव्यधारा के कवि थे, संत काव्यधारा थे, है ना, संत काव्यधारा के कवि थे कबीर आदि थे, ये निराकार ब्रह्मा पर विश्वास करते थे, निराकार ब्रह्मा को मानते थे, ये मूर्ति पूजा के विरोधी थे, है ना। इन्होंने कहा था कि काकड़ पाथर पूज कर, है ना, एक पंक्ति बहुत बढ़िया कबीर ने दी थी, है ना। तो मूर्ति पूजा के विरोधी थे कौन? संत काव्यधारा के कवि। और संत काव्यधारा में कबीर जी का नाम पहले लिया जाता, कबीर जी, इनको याद रख लेना अंकित जी। भक्ति काल के अंतर्गत किस काव्यधारा में विवाह पूर्व समाज, विवाह पूर्व समाज निरपेक्ष स्वच्छंद प्रेम का निरूपण किया गया है? भक्ति काल के अंतर्गत किस काव्यधारा में विवाह पूर्व समाज निरपेक्ष स्वच्छंद प्रेम का निरूपण किया गया? यानी कि 131 का आंसर। 131 आपने देखा होगा दोस्तों कि सूफी काव्यधारा में, सूफी काव्यधारा में ईश्वर को पत्नी के रूप में देखा गया। आपने देखा होगा, पढ़ा होगा कि जिस प्रकार से एक प्रेमी, एक प्रेमिका अपनी प्रेमिका के रूप में दोस्तों जिस प्रकार से प्रेम होता है और जिस प्रकार से मिलने की भावना होती है, उसी प्रकार से उन्होंने ईश्वर के प्रति देखा कि एक व्यक्ति को वैसा बनना चाहिए जैसा एक प्रेमी होता है, है ना, वैसे ही उसकी इतनी लालसा होनी चाहिए ईश्वर से मिलने की, है ना। तो इतनी अगर लालसा होगी तो निश्चित ही ईश्वर सामने खड़े आकर खड़े हो जाएंगे, है ना।
ऐसा सोचा है, कैसा देखा है, किसने ऐसा बताया है, किसने? सूफी काव्यधारा में। सूफी काव्यधारा यानी कि आपका जो बी नंबर है, बी नंबर वो बिल्कुल सही हो जाएगा, बी नंबर, ठीक है, ये बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। कृष्ण गीतावली का रचयिता कौन है? कृष्ण गीतावली आपको बताना है, सूरदास, नंददास, तुलसीदास या फिर मीराबाई। कृष्ण गीतावली का रचयिता कौन माना जाता है? कमेंट में बता दो मेरे प्यारे भाइयों। सोनू सिंह जी, हरिओम जी, है ना, रीना चौधरी, सुमन जी, कपिल देव यादव जी। कपिल देव साक्षात यहाँ आ गए हैं क्रिकेट खेलने, बहुत बढ़िया। कृष्ण गीतावली का रचयिता कौन है? 132 और 132 का जो उत्तर हो जाएगा, बोले सर एक कृष्ण गीतावली भी, एक कृष्ण गीतावली भी ब्रज भाषा की रचना है, है ना। मत समझना कि ये सूरदास की है, कुछ लोग लगा देंगे सूरदास, देखते कौन कौन लगा रहा सूरदास, हम भी तो देखें, है ना। कुछ लोग मीराबाई लगा रहे हैं, और बताओ और कौन लगा रहा है? कुछ लोग नंददास लगा दिया, अधिकांश लोगों ने, अधिकांश लोगों ने सी नंबर लगाया, है ना। तुक्का नहीं चलेगा यहां पर, तुक्का नहीं चलेगा, चलेगा तो क्या चलेगा? बोले सूरदास को काट दो, नंददास को काट दो, यहां पर मीराबाई ये विकल्प भी काट दो और तुलसीदास आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। कृष्ण गीतावली तुलसीदास जी की रचना है, है ना। यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं बहुत सारे लोग, बोले कृष्ण लीला कृष्ण, देखो अनीता जी ने सूरदास बता दिया, बहुत बढ़िया, है ना। ये सूर तुलसीदास की रचना कृष्ण गीतावली, है ना। कॉमन सेंस लगा लेती यार, कृष्ण, कृष्ण काव्य धारा के कवि तो सूरदास थे, इसलिए सूरदास की रचना हो जाएगी। क्यों लगाते हो, कॉमन सेंस नहीं लगाना, यहां पर आपका हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, या लकुटी अरु कामर या पर राज तिहूपुर को तज डारे, ये पंक्ति किसकी है? ये पंक्ति किसकी है? या लकुटी अरु कामर या पर राज तिहूपुर को तज डारो, ये पंक्ति बतानी है, इस पंक्ति का चयन करना है और उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रश्न क्रमांक 133, 133 का उत्तर या लकुटी अरु कामर या पर राज तिहू। आपने देखा होगा दोस्तों लकुटी या फिर लटकी, है ना, ये क्या होता है, आपने कृष्ण लीला में देखा होगा कि इस प्रकार से मटकी बनाते हैं, है ना, इस प्रकार से क्या बनाते हैं, ऐसे करके एक मटकी बन गई, ऐसी ऐसी मटकी बन गई, ये मटकी, है ना। इसको कैसे ऐसे लटका दिया जाता है, ऐसे लटका दिया जाता। तो अब क्या इसमें क्या है? बोले सर इसमें रस है, रस खान या माखन, है ना, इसमें क्या है, माखन है, और ये क्या है, लटकी है, लटकी। तो यहां पर क्या है, या लकटी, या लकटी या लटकी कर लो, लटकी, या लटकी या रुकामर या पर राज तिहूपुर को तजडारे। लटकी मतलब क्या लटकी है? बोले सर माखन की, माखन की ये जो गगरिया है लटकी है, तो ये माखन यानी कि रसखान, इसमें क्या है, रस है, रस, तो रसखान की ये पंक्ति है। और कहा जाता है कि तुलसीदास ने रामचरितमानस सबसे पहले किसे सुनाई थी?
रसखान को, रसखान को सुनाई थी, है ना। ये भी आपको याद रख लेना है। और भारतेंदु जी की एक पंक्ति है, वो बता देना रसखान के बारे में जल्दी, किसको याद है जल्दी बताओ। भारतेंदु जी की एक पंक्ति जो हमेशा पूछी जाती है, रसखान के बारे में उन्होंने कहा था, उत्तर बताओ जल्दी। मलिक मोहम्मद जायसी की रचना पद्मावत किस भाषा में है? मलिक मोहम्मद जायसी की रचना पद्मावत किस भाषा में है? खड़ी बोली, राजस्थानी, अवधी या फिर ब्रज भाषा, किस भाषा में है, है ना। इन हरिजनन हिंदुअन पर क्या बोलते हैं, इन मुसलमान हरिजनन पर लाखों हिंदू बारिये, है ना। ये पंक्ति कही थी ना भारतेंदु जी ने, आपको पता होगा। बहुत बढ़िया। मलिक मोहम्मद जायसी की रचना पद्मावत किस भाषा में है? किस भाषा में? खड़ी बोली, राजस्थानी, राजस्थानी अवधी, अवधी या फिर ब्रज भाषा। बोले सर मलिक मोहम्मद जायसी की पद्मावत की तो बात ही मत करो, ये महाकाव्य है, प्रथम प्रथम प्रमाणिक महाकाव्य है, सूफी काव्य का महाकाव्य है, इसकी भाषा तो अवधी है। क्या है? अवधी है। पद्मावत की अवधी, पद्मावत की अवधि, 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 अवधि। वेरी गुड। और अवधी पूर्वी हिंदी की बोली मानी जाती है, पूर्वी हिंदी, है ना, इसको याद रख लेना। मीराबाई की भक्ति किस भाव की है? मीराबाई की भक्ति, मीराबाई आ गई, है ना। ये मीराबाई कौन थी? इनके राग गोविंद रचना इन्होंने लिखी थी, है ना। और दोस्तों इन्होंने नरसी जी को मायरो, राग गोविंद, ये इनकी रचनाएं मानी जाती हैं मीराबाई, है ना। और दोस्तों इन्होंने लिखी थी गीत गोविंद की टीका भी इन्होंने लिखी थी, गीत गोविंद की टीका, राग गोविंद, है ना, नरसी जी को मायरो। और दोस्तों ये रचनाएं मीराबाई जी की मानी जाती है, है ना। मीराबाई जी कहती, क्या बोलती थी कि मेरा और ना दूजो कोई, ये भक्ति करती थी दोस्तों, है ना। दाम्पत्य भाव भी माना जाता है इनका। और यहाँ पर माधुर भाव ये कई बार पूछा गया है, माधुर भाव, है ना। बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, मीराबाई की बी नंबर माधुर भाव। इन प्रश्नों को अपन को बिल्कुल, इन प्रश्नों को जब अपन बार बार पढ़ेंगे, बार बार पढ़ेंगे, बार बार पढ़ेंगे तो हम बार बार सही करके भी आएंगे, है ना, गलत नहीं करना। जाके प्रिय ना राम वैदेही पंक्ति तुलसीदास की किस रचना से उद्धृत है, ये बताना है, किस रचना से ली गई है तुलसीदास की जाके प्रिय ना राम वैदेही। और 136 का, 136 का उत्तर आपको बताना है। और 36 का जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, जाके प्रिय ना राम वैदेही, राम वैदेही। और दोस्तों कितनी विनय से ये पंक्ति कही गई है, बोले सर बड़ी विनय से बोली गई, जाके प्रिय ना राम वैदेही, जाके प्रिय ना राम वैदेही, है ना। और उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा, बोले सर ये तो विनय पत्रिका, विनय पत्रिका से ली गई है, है ना। और हम पत्रिका जब लिखते हैं, किसी को पत्रिका लिखते हैं तो क्या बोलते हैं, प्रिय, है ना, प्रिय लिखते हैं, प्रिय, प्रिय पिताजी, है ना, ऐसे लिखते ना, प्रिय मित्र, ऐसे लिखते प्रिय, तो यहाँ पर आ गया प्रिय, प्रिय। बोले सर हम प्रिय लिखते हैं काय में? पत्रिका में। किसी को पत्र लिखते ना, लेटर लिखते हो, पत्र लिखते हो, तो उस पत्रिका में हम लिखते हैं क्या? प्रिय मित्र, है ना, लिखते तो प्रिय काय में लिखते? पत्रिका में। तो ये पत्रिका की हो जाएगी विनय पत्रिका, यानी सी नंबर आपका बिल्कुल सही होगा, सी, है ना, सी सी हो जाएगा। इनमें से किस कवि को ब्रज कोकिल कहा जाता है? ब्रज कोकिल यानी कि एक सौ सैंतीस, ब्रज कोकिल किसे कहा जाता है? जल्दी से बताना है। विमलेश जी, अंजू रानी जी, शशि सिंह जी, और जिन भी साथियों ने दोस्तों अभी तक एडमिशन नहीं लिया है वो एडमिशन जरूर ले लेना, है ना। Self study classes app download कर लो, एडमिशन ले लो, बढ़िया तरीके से TGT / PGT भी आपका आने वाला है, है ना, जल्दी आएगा और जल्दी आपका पेपर होगा। एलटी वाले हों, नेट वाले हों, टेट वाले हों, कोई भी हो, हिंदी साहित्य को घोर के पीना है, काय में, है ना, घोर कर पीना है हिंदी साहित्य को, तो सेल्फ स्टडी क्लासेस में आ जाओ दोस्तों, पता भी नहीं चलेगा। एक सौ सैंतीस का उत्तर उत्तर हो जाएगा। बोले सर ब्रज कोकिल की बात करते हो तो सत्यनारायण कवि रत्न, सत्यनारायण कविरत्न को कहा जाता है ब्रज कोकिल। और बोले सर मैथिल कोकिल भी कहा जाता है किसी को, तो मैंने कहा हाँ मैथिल कोकिल भी कहा जाता है किसे? विद्यापति को। विद्यापति को मैथिल कोकिल, ब्रज कोकिल कहा जाता, सत्यनारायण कवि रत्न। ये दोनों में कंफ्यूज नहीं होना कभी कभी, नहीं तो ब्रज कोकिल को लगा दो विद्यापति, मैथिल कोकिल को लगा दो सत्यनारायण। तो ब्रज कोकिल सत्यनारायण, है ना, और दोस्तों मैथिल कोकिल, मैथिल कोकिल विद्यापति, इनको याद रख लेना है। संत साहित्य में सबसे अधिक पंडित कवि कौन थे? एक क्वेश्चन भी कई बार आया। सबसे पढ़े लिखे कौन थे, सबसे पंडित कौन थे, श्रृंगार रस के विरोधी कौन थे? जल्दी से बताओ। प्रश्न क्रमांक एक सौ अड़तीस, एक सौ अड़तीस का उत्तर, एक सौ अड़तीस का उत्तर, संत साहित्य में सबसे अधिक पंडित कौन थे, है ना, सबसे ज्यादा पढ़े लिखे कौन थे, श्रृंगार रस के विरोधी कौन थे? बोले सर मैंने तो कई बार पढ़ा है कि सुंदर लोगों को सजने की जरूरत नहीं होती, है ना, सजने की जरूरत नहीं होती मतलब श्रृंगार की जरूरत नहीं होती। तो उत्तर इसका क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? संत साहित्य में सबसे अधिक पंडित, विद्वान, है ना, पढ़े लिखे, श्रृंगार रस के विरोधी माने जाते हैं सुंदर दास। और सुंदर से आया सुंदर, और सुंदर को सजने की जरूरत नहीं होती, यानी कि श्रृंगार की जरूरत नहीं होती। तो इनने विरोध कर दिया, बोले मुझे तो श्रृंगार की जरूरत ही नहीं है, है ना, विरोध कर दो ताकि हमसे कोई ज्यादा सुंदर ना लगे, है ना, ऐसे। तो सुंदरदास पंडित थे, विद्वान थे, श्रृंगार रस के विरोधी थे, यानी कि सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। दुल्हन गावहु मंगलाचार पद, पद किसके द्वारा रचित है, किसके द्वारा रचित है दुल्हन गावहु मंगलाचार? प्रश्न क्रमांक एक सौ उनतालीस, एक सौ उनतालीस का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ उनतालीस का आंसर क्या हो जाएगा? दुल्हन गावहु मंगलाचार, उत्तर बताना है, उत्तर क्या हो जाएगा? माही जी, विनीता जी, है ना, और ज्ञानेश शर्मा जी, सभी लोगों को एक सौ का जब चयन करने के लिए बोला, बोले सर दुल्हनी गाबहु मंगलाचार, ये पंक्ति तो किसकी है, ये पंक्ति तो किसकी है, ये पंक्ति तो किसकी है, जल्दी बताओ। एक सौ उनतालीस और एक सौ उनतालीस का आपने बिल्कुल सही चयन किया। बोले सर बी नंबर में टिक लगा दो। मैंने कहा ठीक है टिक लगा दे रहे हैं, आपका उत्तर चला जाता है बी की ओर, कबीर दास, कबीर दास यानी कि बी नंबर, कबीर दास है ना, वो अपन को याद आ जाता है जब कबीर की बात करते हैं तो पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ पंडित भयाना कोई। रामचरितमानस में कितने कांड हैं जल्दी से बताओ, और रामचरितमानस के कांड क्रमबद्ध जल्दी जल्दी से बता देना लिख करके, कौन बता पा रहा है सबसे पहले रामचरितमानस के जो कांड हैं उनको क्रमबद्ध बताना है कि कौन सा कांड कितने नंबर पर कौन सा आता है, परीक्षा में पूछे जाते हैं। रामचरितमानस के कांडों को क्रमबद्ध कीजिए, ऐसा क्वेश्चन आता है। रामचरितमानस में कितने कांड हैं आपने बता दिया सात कांड मैंने मान लिया, ठीक है। अब आप लोग बता दो कि रामचरितमानस के जो कांड हैं वो क्रमबद्ध जल्दी बताओ, कौन बता पा रहा है सबसे पहले, हम भी तो देखें कौन कितनी गहराई से पढ़ रहा है, है ना। जल्दी बताओ रामचरितमानस में सर्ग तो ठीक है, वो तो है अपने कांड, सात कांड हैं, और उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न क्रमांक एक सौ चालीस का आपका हो जाएगा क्या, सात, डी नंबर हो गया, डी नंबर हो गया। बोले सर रामचरितमानस सात लेकर चलते हम, सात, सात लेकर चलते तो सात कांड हो जाएंगे, ठीक है, ओके, बिल्कुल सही है, लेकिन अभी तक किसी ने नहीं बताया है ना, और कोई नहीं बताएगा क्या इसके, बताओ जल्दी से कौन बता रहा है। हाँ, बाल अयोध्या अरण्य सुंदर लंका उत्तर, बहुत बढ़िया प्रदीप पंत जी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बढ़िया, बिल्कुल सही है। संतराम यादव जी बहुत बढ़िया, ये सात कांड है और बिल्कुल सही है। हाँ, बाल अयोध्या अरण्य किष्किंधा सुंदरकांड लंका कांड और उत्तरकांड, गुंजा जी बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने लगभग बता दिया है, है ना। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, बड़ा उपकार किया आप लोगों ने। मानुष प्रेम भयो बेकुंठी पंक्ति किस कवि की है, किस कवि की है? सुषमा जी, ए के त्रिपाठी, नवीन जी, सरस्वती जी, है ना, अंश यादव जी, यानी कि नीतू नाम है इनका, बहुत बढ़िया, है ना, और अनूप आरती सक्सेना जी, सभी लोगों ने बताया है, बिमलेश जी, है ना, मतलब ये याद है आप लोगों को, ठीक है। गाड़ी अब आगे बढ़ रही है। मनुष्य प्रेम भयु बेकुंठी, ये किसकी, ये पंक्ति किसकी है, ये पंक्ति बताना एक सौ इकतालीस में, ये पंक्ति किसकी है? राम जी राम जी, अकबल यादव, कपिल देव जी ने भी बता दिया है, बहुत बढ़िया, है ना। दारसू, सुषमा, डॉक्टर वंदना जी, अब 141 पे आ जाते हैं हम। 141, मानुष प्रेम भव बेकुंठी पंक्ति किस कवि की रचना है? तुलसीदास, मंझन, मलिक मोहम्मद जायसी या फिर कुतुबन की? किसकी मानी जाती है मानुष प्रेम भयु बेकुंठी? और 141 में, 141 में बोले सर प्रेम की बात की है किसने सूफी काव्यधारा के कवियों में? तो सूफी काव्यधारा के कवियों में प्रमुख माने जाते हैं कौन? जायसी। मानुष प्रेम भयु बेकुंठी जायसी, बेकुंठ जाए, अपन बोलते हैं ना बेकुंठ जाओगे सीधे, भगवान की पूजा करोगे तो सीधे बैकुंठ तर जाओगे, है ना। तो बेकुंठ जायसी, बेकुंठी जायसी, है ना, बेकुंठ जायसी, ऐसे याद करना, बेकुंठ जायसी तो जायसी, मानुष प्रेम भयु बेकुंठ जायसी, बेकुंठ जायसी तो जायसी आपका ये सी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, जायसी, है ना। इन पंक्तियों को ऐसे भी याद करना। रीति काल को श्रृंगार काल की संज्ञा देने वाले विद्वान कौन है? ये श्रृंगार काल भी कंफ्यूज करता है, है ना। कुछ लोग अभी चक्कर में पड़े थे, बोले सर आरंभिक काल और प्रारंभिक काल, प्रारंभिक काल और आरंभिक काल, क्या चक्कर है, है ना। मैंने कहा मिश्र बंधु आरंभ से साथ में रहे तो इनको बोल दो आरंभिक काल, है ना। और जब हम कोई भी चीज प्रारंभ करते हैं तो श्री गणेश बोलते हैं, श्री गणेश करो, है ना, तो उसको बोल दो प्रारंभिक काल। तो इसको याद रखो, आदि काल को आरंभिक काल कहा मिश्र बंधुओं ने, प्रारंभिक काल कहा गणपति चंद्रगुप्त ने, है ना। और जब ऑप्शन में गणपति भी न होए, है ना, और आरंभिक या प्रारंभिक पूछा जाए तो मिश्र बंधु लगा देना, है ना। और रीति काल को श्रृंगार काल की, क्योंकि दोस्तों कई पुस्तकों में प्रारंभिक काल मिश्र बंधु और गणपति दोनों भी लिखा है कि दोनों ने प्रारंभिक काल कहा है, है ना। और आरंभिक काल और प्रारंभिक काल, तो दो चीज पे अपन को देना है, ज्यादा इस पे तर्क और वो नहीं करना, सिर्फ अपन को ये देना है कि आरंभिक काल मिश्र बंधु, प्रारंभिक काल गणपति चंद्रगुप्त। और कभी पूछा जाए कि प्रारंभिक काल किसने कहा, किसने कहा, तो अगर गणपति चंद्र ऑप्शन में ना हो तो मिश्र बंधु लगा देना, संकोच नहीं करना, है ना। रीति काल को श्रृंगार काल की संज्ञा देने वाले विद्वान कौन है? तो बोले सर श्रृंगार की बात करते हो, एक यहां पर भी कंफ्यूज होते बहुत सारे लोग, है ना। कुछ लोग मिश्र बंधु बता दे रहे हैं, है ना, कुछ लोग सी नंबर। तो मैंने आपको कई बार बताया कि श्रृंगार तो विश्व के लोग करते हैं, कहाँ के लोग करते हैं? मात्र आपके शहर के लोग तो नहीं करते। बोले सर हमारे भारतवर्ष के लोग करते हैं श्रृंगार, ऐसा नहीं है, श्रृंगार तो विश्व के लोग करते हैं। तो श्रृंगार काल कौन बोलेगा? विश्वनाथ बोलेंगे कि मिश्र बंधु बोलेंगे? बोले सर विश्वनाथ बोलेंगे, क्योंकि विश्व के लोग करते हैं, इसलिए उत्तर क्या हो जाएगा? सी नंबर, है ना। इसको याद रखो, मिश्र बंधु। अलंकृत काल कहा ए सॉरी विश्वनाथ ने कहा श्रृंगार काल और मिश्र बंधुओं ने कहा क्या? अलंकृत, अलंकृत काल कहा, है ना। ये भी याद रख लेना, अलंकृत काल मिश्र बंधु, इनको याद रख लेना। कठिन काव्य का प्रेत किस कवि को कहा जाता है? कठिन काव्य का प्रेत किस कवि को कहा जाता है ये बताओ। केशव, चिंतामणि, बोधा या फिर ठाकुर? कठिन काव्य का प्रेत किस कवि को कहा जाता है ये बताओ। कठिन काव्य का प्रेत, कठिन काव्य का प्रेत क्या है? उत्तर बताना 143 और 143 में जो आपका बिल्कुल सही हो जाए उसी पर टिक करना है। कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा जाता है, टिक कर देना दोस्तों अपन को काय में। बोले सर कठिन की बात करें तो केस की बात बहुत कठिन है, है ना। केसों को संभालना बहुत कठिन है। चार पांच बार आईना देखते हो, फिर केसों में थोड़ा सा कंगी अंगी फेरा, है ना, तो केस को संभालना क्या है, बड़ा कठिन है। केस को संभालना क्या है, कठिन है। कठिन है कि नहीं है, बहुत कठिन है। तो इसको याद रख लेना। बोले केस को संभालना बहुत कठिन है, मेरे बस की बात नहीं। कठिन तो कठिन काव्य का प्रेत केशव, केशव, ठीक है, इसको याद रखो। आगे के कवि रिझें तो कविताई, नहीं तो राधिका कन्हाई, सुमिरन को बहानो, सुमिरन को बहानो, ये पंक्तियां किस कवि की हैं? आगे को कवि रिझें तो कविताई, नहीं तो राधिका कन्हाई, सुमिरन को बहानो, ये बताना। 144, 144, 144 यानी कि 144 में उत्तर आपको चयन करना और उत्तर आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा? आगे के कवि रिझई तो कविताई, नहीं तो राधिका कन्हाई, सुमिरन को बहानो। उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर बताना है आरसी मलिक जी, मिनी पांडे, तनु जी। प्रश्न क्रमांक 144 ही तो पूछा है, 144 पूछ लिया तो आप लोग शांत हो गए। बोले सर भिखारी दास में टिक कर दो, भिखारी दास की ये पंक्ति है, याद रख लेना। आगे के कवि रिझई तो कविताई, ना तो राधिका कन्हाई, ये सुमिरन को बहानो, है ना, भिखारी दास में टिक लगा देना, यानी कि बी नंबर आपका सही हो जाएगा। B number Bhikhari Das, Anita ji B number सही है। अगला है कौन सी रचना मती राम की, मती राम, मती राम की बताना है, कौन सी रचना मती राम की है, है ना। उत्तर बताओ। 145 मतीराम की बताना है ना, मती मती और मती, ये 145 और 145 में आपने चयन किया है कि सर मती जो हो जाए, मती कैसी मती हो, ललित, ललित मती होनी चाहिए आपकी, है ना, ललित ललाम मतीराम, ललित ललाम मतीराम, है ना, ललित ललाम मती, आपकी मती कैसी होनी चाहिए, बिल्कुल ललित मती होनी चाहिए, ललित, है ना, इसको याद रखो, मतीराम ललित मतीराम, है ना, हाँ मतीराम, वेरी गुड। चार नंबर, मोहित मोरे कवित्त बनावत, है ना, ये पंक्ति ये कवि के कवि कौन है? ये पंक्ति कही थी कि करो इसको जल्दी से बताओ ये किसकी है। लोग हैं लागी कवित्त बनावत, मोहित मोरी कवित्त बनावत, ये पंक्ति किसकी है? दोस्तों आपको पता है। बोले सर घनानंद की बात मत करो, इनको बहुत वियोग था, है ना, और ये वियोग में इन्होंने पूरी रचनाएं की हैं। बोले कवि बन जाओ, कवि बनना है तो पहले वियोग को धारण करो, कवि बनना है तो वियोग को धारण करो, एक विषय मिल जाता है, है ना, और विषय जन जहां मिला तो मान के चलो कि फिर कविता रुकती नहीं है, कवि की लेखनी नहीं रुकती, है ना, फिर निरंतर लिखता जाता है, कितना लिखता है कवित्री उसी के बारे में, प्रेमिका के बारे में, है ना, फिर ऐसा हुआ उनकी याद में हुआ, फिर बिछुड़ गए, ऐसा हुआ आज भी याद आती है, ये सारी चीजें आती हैं कवियों को जब ये वियोगी बन जाते हैं, है ना। लोग है लागी कवित्त बनावत, मोहि तो मोरे कवित्त बनावत, है ना, तो मोहि तो मोरे कवित्त बनावत, ये घनानंद की है, घनानंद, है ना। और दोस्तों इनका नाम, इनका कौन सी सी, इश्क लता, इश्क लता इनकी बहुत ही चर्चित रचना मानी जाती है, इश्क लता, है ना। और एक रचना है इश्क नामा, इश्क नामा, ये, ये दोनों में कई कई बार मैं भी कभी कभी कंफ्यूज हो जाता था कि इश्क नामा और इश्क लता। तो इश्क लता किसकी है? इश्क लता आपकी घनानंद, इश्क लता घनानंद, और इश्क नामा बोधा, बोधा, ठीक है। बोले कैसे याद करें सर इनको, तो इश्क की लताएं कैसी हैं? घनी हैं। बोले सर इश्क की लताएं घनी हैं और इश्क, इश्क में नाम पड़ गया क्या? बोधा। इश्क में नाम क्या पड़ गया? बोधा। ऐसा नहीं करना आप लोग, नहीं तो बोधा नाम पड़ जाए, है ना। तो ये बोधा नाम पड़ गया, तो इश्क नामा बोधा, इश्क लता घनानंद, ठीक है। ये घनानंद साहब हैं, इनको याद रखेंगे। अगला है सुजान चरित किसकी रचना है? एक सौ सैंतालीस। सुजान चरित ये किसकी रचना है? एक सौ सैंतालीस का बताना है, ठीक है। प्रश्न क्रमांक एक सौ, एक सौ सैंतालीस का घनानंद, ठाकुर, सूदन या फिर बोधा, है ना। अपन ने पढ़ा था ना, बोले सर सुजान को सूजन है, सुजान को क्या है? सूजन। पढ़ी थी अपन ने, क्या से याद की थी? सुजान को सूजन है, सुजान को क्या है? सूजन, है ना। सूजन चढ़ जाती ना, बोले सर हमारे उंगली में सूजन है, ऐसे ही करो, सुजान को सूजन है, सुजान को क्या है? सूजन। तो सुजान चरित्र के रचनाकार कौन होंगे? घनानंद लगाओगे क्या? लगा दिया ना बहुत सारे लोगों ने, ये ये नहीं लगाना मेरे भाइयों। सुजान को यहाँ घनानंद नहीं है, यहाँ सूजन है, सुजान को सूजन, तो सुजान चरित सूदन, है ना। कौन है? सूदन, सूदन यानी कि सी नंबर, है ना। पढ़ना है ऐसा कि याद रहे, याद रहे दोस्तों। क्या है अपन ने पढ़ा, बोले सर सुजान चरित, तो सुजान को क्या है? सूजन, तो सूदन कवि की रचना है, इसको नहीं भूलना, ठीक है, इसको नहीं भूलना। सूदन की सुजान को सूजन है, है ना। कवि कुल कल्पतरु किसकी रचना है? कवि कल कुल कल्पतरु बताना है। चिंतामणि, देव, केशव, केशव, मतिराम। तो कवि कुल कल्पतरु, कवि कुल कल कल्पतरु एक सौ अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस में अपन ने चयन किया था।
बहुत अच्छे से मैंने आपको बताया था दोस्तों, क्या बताया था? बोले सर अपने अपने कुल की सबको चिंता रहती है, है ना। एक दोस्तों आपका जो कुल है वो तरु के समान होता है, तरु, है ना। आपने देखते हैं कि एक तरु एक वृक्ष है, उसकी विभिन्न डालियां हैं, शाखाएं हैं। आपका भी एक कुल वृक्ष के जैसा है, उसकी विभिन्न शाखाएं हो जाती हैं। और कुल की चिंता, कुल की चिंता है आप लोगों को कि नहीं? बोले सर बहुत चिंता है, कुल की चिंता करना है। कौन कौन करता कुल की चिंता? कुल की चिंता करोगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा? कुल और कवि कुल, बोले कवि को कुल की चिंता है, कवि को कुल की चिंता है, हमें भी कुल की चिंता है, ठीक है। तो आ नंबर कवि कुल कल्पतरु चिंतामणि। रीति मुक्त कवि कौन है? रीति मुक्त आपको पता है दोस्तों कि आचार्य विश्वनाथ ने, आचार्य विश्वनाथ ने आपने पढ़ा होगा, आचार्य विश्वनाथ ने रीति काल को श्रृंगार काल कहा, श्रृंगार काल कहा, लेकिन इन्होंने रीति काल को तीन भागों में बांटा। एक कभी याद रख लेना, आपसे पूछा जाएगा कि रीति काल को रीतिबद्ध, रीति सिद्ध और रीति मुक्त तीन काव्य धाराओं में किसने बांटा, तो बता देना विश्वनाथ ने। विश्वनाथ ने रीति काल को श्रृंगार काल कहा, बिल्कुल सही है। रीति काल को तीन भागों में बांटा किसने? विश्वनाथ ने। रीति मुक्त, रीति सिद्ध और रीति मुक्त विश्वनाथ ने ही बांटा है, ध्यान रखना है ना, विश्वनाथ ने। और रीति मुक्त कवि कौन है? तो बोले सर केशव दास तो नहीं है, भिखारी दास भी नहीं है, चिंतामणि भी नहीं है, तो कौन है रीति मुक्त? बोले घनानंद, घनानंद हैं, घनानंद, इसको याद रख लेना, रीति मुक्त माने जाते हैं, है ना, रीति मुक्त घनानंद, ठीक है। आपका बी नंबर बिल्कुल सही है। अमिय हलाहल मद भरे सोइत श्याम रतनार, जियत मरत झुक झुक परत जेहि चित्तबत एक बार। तो यहां पर क्या आ गया? अमीय, अमीय आ गया। बोले सर अमीय से अमिया ले लो या फिर अमृत ले लो, है ना, या फिर सुधा ले लो। बोले सर सुधा रस मिल जाए, सुधा रस मिल जाए तो क्या कहना फिर। अमीय, यहां पर अमीय आ गया, अमीय, अमिया खाते ना अपन जब आम छोटा छोटा रहता अमिया, बोले अमिया का रस बहुत अच्छा लगता है, अमिया का रस अच्छा लगता है। तो यहाँ अमीय को पकड़ लेना, अमा है ना, अमीय मतलब सुधा से लिया गया, बाकी अमीय मतलब अमिया, अमिया छोटी छोटी आम जब छोटा रहता है उसे अमिया बोलते हैं, और अमिया का रस। तो अमीय हलाहल मद भरे श्वेत श्याम रतनार, जियत मरत झुक झुक परत जेहि चित्तबत एक बार। ये पंक्ति किसकी मानी जाएगी? बोले सर रस की बात करो अब तो अमिया के रस की, अमिया के रस की बात करो तो रसलीन, अमिया के रस, है ना, बना लेते ना, वो बनाते अमिया का रस, भरता बनाया और वो क्या बोलते उसको, पना, पना। बोले सर भर तो अमिया को और पना बना दो, है ना। तो अमिया का रस तो बी नंबर आपका रसलीन बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना। रसलीन, रसखान नहीं, रसलीन, रसलीन, है ना, अमिया का रस लीन, अमिया का रस लीन, इसको रसलीन बोलना है, ठीक है। और निम्नलिखित ग्रंथों में कौन सा ग्रंथ छंद विवेचन से संबंध नहीं है? छंद विवेचन से संबंध नहीं है। प्राकृत पैंगलम, छंदो मंजरी, श्रुतबोध या फिर ब्रह बारिश, यानी कि एक सौ इक्यावन का आपको चयन करना है। छंद विवेचन से संबंध ग्रंथ कौन सा नहीं माना जाता? 151 का हमें चयन करना, और एक सौ इक्यावन में जब पूछा गया तो उत्तर लगा देना छंद विवेचन। दोस्तों आपको पता है कि छंद जो रीति मुक्त कवि थे, रीति मुक्त कवि थे, रीति मुक्त कवि थे, इन्होंने ब्रह में वेद नामे काव्य रचनाएं की हैं। रीति मुक्त यानी कि जिनमें छंदों का किसी भी प्रकार से क्या नहीं था, किसी भी प्रकार से कोई बंधन नहीं था, है ना, वो था दोस्तों क्या, छंद से मुक्त। और छंदों के विवेचन से संबंध नहीं है, यानी बोल दो सर ब्रह बारिश, कौन सी नहीं है? ब्रह बारिश, याद रखो ब्रह बारिश, और डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, डी नंबर ब्रह बारिश, ठीक है। हाँ लौंजी बोलते हैं, बोई बोई बोई। इनमें से किस कवि ने लक्ष्मण, लक्ष्मण नहीं लक्षण ग्रंथ, लक्षण ग्रंथ नहीं लिखा? तो किसने नहीं लिखा? यहाँ लक्ष्मण आ गया था, बोले लक्ष्मण ने तो रेखा खींच दी थी, है ना। तो ये लक्षण ग्रंथ नहीं लिखा किसने? मतिराम, चिंतामणि भूषण या फिर घनानंद। जिन भी साथियों ने self study classes app download नहीं किया है वो ऐप डाउनलोड कर लें प्ले स्टोर से। सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप पर 14 तारीख को मकर संक्रांति के अवसर पर एक बृहद प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। 50 प्रश्न आपको दिए जाएंगे। टॉप 3 विनर्स को हिंदी व्याकरण टेस्ट सीरीज में ऐप वो दिया जाएगा एडमिशन, है ना। और हिंदी साहित्य के दोस्तों इस कोर्स में आप भी एडमिशन ले सकते हैं, मस्ती से पढ़ सकते हैं और याद कर सकते हैं हिंदी साहित्य को। कभी अगर इंटरेस्ट ना आया हो हिंदी साहित्य में तो आ जाना सेल्फ स्टडी क्लासेस, है ना, हवेली पे आ जाना, हवेली पे, ठीक है। तो इनमें से किस कवि ने लक्षण ग्रंथ नहीं लिखा? तो लक्षण ग्रंथ किसने नहीं लिखा? बोले सर घनानंद की बात करो यहां, तो घनानंद यानी आपका डी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। आपको पता है दोस्तों भूषण कवि एकमात्र ऐसे कवि थे रीति काल में जिन्होंने वीर रस प्रधान रचनाएं की थी। और भूषण के बाद जो राष्ट्रीय काव्यधारा में नंबर आता है वो आता है दिनकर जी का। किसका? दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर, ये भी याद रख लेना, रामधारी सिंह दिनकर, ठीक है। और यहां पर आपका डी नंबर बिल्कुल सही होगा। रीति काल के किस कवि में भक्ति और श्रृंगार का समन्वयात्मक योग है? भक्ति और श्रृंगार का, भक्ति और श्रृंगार का, ये आपको बताना रीति काल के किस कवि में। बहुत बढ़िया प्रश्न है, एक सौ तिरपनवां प्रश्न है, उत्तर भी आपको चयन करना है। और वो कौन सा ऐसा कवि है जिन्होंने ऋतु वर्णन भी किया, जिन्होंने प्रकृति चित्रण भी किया है, वो कौन सा ऐसा कवि है?
दोस्तों, है ना, जल्दी से बताओ उत्तर क्या हो जाएगा, है ना। अर्शदीप जी एक सौ तिरपन और एक सौ तिरपन का उत्तर जो हो जाएगा, रीति काल के किस कवि में भक्ति और श्रृंगार, भक्ति और श्रृंगार बताना है का समन्वयात्मक योग है, समन्वयात्मक योग है, तो वो कौन सा है, कौन सा है? सेनापति। सेनापति यानी कि आपका जो ए नंबर है सेनापति, सेनापति इसको याद रख लेना, भक्ति और श्रृंगार का समन्वयात्मक योग है सेनापति। सेनापति यानी कि आपका जो आ नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, सेनापति बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, आपका ये नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, है ना, तंत्रीनाद कवित्त रस सरस राग रति रंग, अन बूढ़े बूढ़े तिरे जे बूढ़े सब संग, ये पंक्ति किसकी है? ये पंक्ति सभी लोग बताएंगे। एक सौ चौवन का आंसर चयन करना है, है ना। लाइक जरूर कर देना सभी लोग, लाइक कर देना, है ना, सभी को करना है दोस्तों, गुरु दक्षिणा देकर जाना है, है ना, सभी लोगों को लाइक, ये अंगूठा नहीं मतलब अंगूठा दबाकर जाना है। तंत्रीनाद कवित्र सरस राग रति रंगन बूढ़े बूढ़े तरे जे बूढ़े सब अंग, घनानंद मतिराम बिहारी या फिर ठाकुर, ये पंक्ति किसकी है? एक सौ चौवन, एक सौ चौवन में उत्तर लगाना है। और बोले सर तंत्रीनाद कवित्र रस सरस राग रति रंग, अन बूढ़े बूढ़े तरे जे बूढ़े सब अंग। अब एक चीज बताना दोस्तों, आप लोग बिहारी और बिहार समझते हैं, बिहार क्या समझते हो? बिहार मतलब बोले सर एक बिहार राज्य है, है ना। बिहार मतलब एक चीज और होता है, यहां से यहां जाना, मतलब यहां से हम कहां जा रहे हैं, यहां पर जा रहे हैं, तो अपन बोलते कि वो तो यहां से बिहार कर गए, बिहार कर गए मतलब यहां से चले गए, है ना। तो बिहार करना मतलब होता है चले गए। तो यहां पर वही चीज बताई गई है कि अन बूढ़े बूढ़े तरे, तरे मतलब अपन बोलते ना तर जाओगे, मतलब यहां से चले जाओगे, चले जाओगे, बिहार कर जाओगे। तो ये पंक्ति किसकी होगी, बिहारी की कि ठाकुर की? बिहारी बोले सर बिहार, बिहार, बिहारी मतलब बिहार कर गए, अन बूढ़े बूढ़े तरे, अन बूढ़े और बूढ़े सब बिहार कर गए, तरे, है ना, तो तर गए, इसको याद रखो तिरे। तो ये किसकी है? बिहारी की। थोड़ा सा यहां पर अपन को कॉमन सेंस लगाना है, ठीक है, इसको याद रख लेना। हाँ, बिहार का मतलब होता है कि मतलब घूमना, भ्रमण करना या एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाना, इस प्रकार से। तो अन्न बूढ़े बूढ़े तिरे, तो यहां से क्या होगा? बोले सर तिर गए, तिर गए मतलब चले गए, है ना, दूसरी जगह, बिहार कर गए, तो बिहारी, बिहारी यानी सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और एक सौ चौवन नंबर पर अपनी आज की जो रामायण है वो बिल्कुल सही यहां पर खत्म हो जाता है। अब मकर संक्रांति के अवसर पर इस प्रतियोगिता में कौन-कौन भाग लेना चाहता है वो आज ही आपको self study classes app download करना है। यहां पर एक तारीख वाली प्रतियोगिता भी मौजूद है, उस प्रतियोगिता भी लगा लेना। एक तारीख को अपनी बृहद प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, जिनमें तीन हजार प्रश्नों की टेस्ट सीरीज में टॉप थ्री विनर्स को एडमिशन दिया गया, जिसमें से सबसे पहले थी लवली जी, है ना।
मोनू जी, रक्षित शर्मा जी, ये टॉप थ्री विनर्स थे जिनको दोस्तों तीन हजार प्रश्नों की टेस्ट सीरीज में एडमिशन दे दिया गया है। अब आप भी विनर्स बन सकते हो और दोस्तों व्याकरण, हिंदी व्याकरण की टेस्ट सीरीज में बिल्कुल फ्री में एडमिशन पा सकते हो, ठीक है। और एक 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के अवसर पर भी एक बृहद प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। सिर्फ आपको करना है सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप। और दोस्तों यहां पर न्यू बैच 5 जनवरी से स्टार्ट हो जाए हो गया है, जो कि आपको 50% ऑफ, यानी कि दोस्तों अभी तक की सबसे कम फीस में आपको हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स पढ़ने को मिल रहा है। और ऐसे नहीं, मजेदार तरीके से, ट्रिक तरीके से टेस्ट दे करके जैसा आप पढ़ना चाहते हो वैसा आपको पढ़ने मिल रहा है, है ना। तो जिन भी साथियों को हिंदी साहित्य पढ़ना है, पेड कोर्स ज्वाइन करना है, वो पेड कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं हिंदी साहित्य, हिंदी साहित्य मजेदार तरीके से। यहां पर दोस्तों आपको पढ़ाया जाता है, है ना, हर तरीके से संभव प्रयास किए जाते हैं कि आपको वो चीज याद हो, आपको वो चीज बनने लगे, है ना। ये नहीं कि एक बार आपको पढ़ा दिया गया तो मेरा दायित्व तो खत्म हो गया, ऐसा नहीं है। यहां पर आपको पढ़ाने के लिए दोस्तों उत्तरदायित्व तो समझा जाता है कि आपको वो चीज आने लगे, आपसे वो चीज बनने लगे, चाहे एक बार, दो बार, तीन बार, जितने बार भी पढ़ने का आपको मौका दें उतने बार दे सकते, कोई बड़ी बात नहीं है ना। एक बार ही नहीं कि मेरा एक, मेरी एक प्रायोरिटी थी कि एक बार पढ़ा दिया तो हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं। सेल्फ स्टडी क्लासेस में जितनी बार पढ़ो, और दोस्तों कोर्स में भी अनलिमिटेड बार आप वीडियो देख सकते हो। ऐसा भी नहीं है कि उसमें तीन बार देखने का प्रतिबंध हो या चार बार देखने का, आप जितनी बार देख सकते हो। कविता यादव जी उतनी बार अनलिमिटेड बार उसको पढ़ सकते हो। सुषमा जी, धर्मेंद्र, ओके, आशा बच्चन, ममता जी, सुमित कुमार जी, अर्चना जी, जरूर दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें अपने मित्रों तक, है ना। प्रीति सिंह, प्रमिला, ममता, नीलम, हेमलता, आयुष सिंह जी, है ना, दारसू शर्मा जी, पढ़ते रहें और दोस्तों पढ़ाते रहें, वीडियो को लाइक करते रहें, अपने मित्रों तक शेयर करते रहें। आकाश, आकाश, ममता, अनीता, है ना, आरसी मलिक जी, इतने अच्छे से आप लोग पढ़ते हो, इतने अच्छे से कमेंट लिख लिख कर प्रोत्साहन भी करते हो, तो हम भी आपको प्रोत्साहित करते हैं। रीता पटेल, लाल दास जी, अपन ने एक रचना पढ़ी थी ना, वाद विवाद संवाद निबंध किसका है, वाद विवाद संवाद निबंध किसका है, अपन ने पढ़ा था नामवर सिंह का। नामवर सिंह की पढ़ी थी ना, बोले सर नाम ना लो तो वाद विवाद करने लगते, इसलिए नाम ले ले रहे सबका। रेनू चमोली, ममता जी, सोनू जी, योगेंद्र जी, मनोज, ममता जी, है ना, विपिन, अमरजीत, मधु जी, महेंद्र तानू जी, रेखा जी, मिनी जी, है ना, मनोज, विमलेश जी, दिनेश जी गुप्ता, सोनू जी, बिल्कुल सही है। कुशल जी, हेमलता, मनोज, सतीश, हर्षदीप, हेमा जी, रीनू, पूजा जी, सौरभ, रेखा जी, मनीष जी, बिल्कुल सही है, ठीक है।
है ना, मनोज जी, धर्मेंद्र और ज्ञानेश, हेमलता, मिनी पांडे, ओके, श्रीधर जी, सोनू कुमार जी, सोनू सिंह जी, शिल्पा जी, मोहित जी, अंजलि जी, कविता जी, ठीक है, बिल्कुल सही है कविता जी, बहुत बढ़िया, श्रीधर, रेखा जी, बोरा, रेखा जी, रेखा रेखा जी, हेमलता, दीपू यादव, सोनू कुमार जी, प्रियंका जी, बिल्कुल सही नाम ले लिया, नाम तो लूंगा सब बाद में बात संवाद करने लगोगे आप लोग, है ना। धर्मेंद्र निषाद जी, मौर्या, श्रेली, सुमित जी, श्रीधर जी, ममता जी, कल्पना जी, ठीक है, बिल्कुल सही है, अर्चना, सोनू, दीपू जी, सोनम सिंह जी, श्रीधर, रितु जी, है ना, और ठीक है, मुसरत निशा जी, अंजलि, अनुज जी, शहरी, मिनी, दारसू, मनोज जी, महेंद्र, रीनू जी, बहुत बढ़िया, है ना, शिवांगी और कमलेश जी, है ना, गमर सिंह जी, बहुत बढ़िया, अनिल जी, ममता, मातृभाषा हिंदी, हेमा सिंह, दारसू जी, है ना, और आरती जी, रेखा, अर्चना, अनुपम, डॉक्टर वंदना जी, बिमलेश, मनोज जी, ममता, सोनू, अंजू जोशी जी, मीनाक्षी जी, है ना, आरती सक्सेना, रीनू जी, बहुत बढ़िया, कमलेश जी और सैरी जी, संदेश जी, अभिलाषा रावत जी, प्रीति गोले, बहुत बढ़िया, ठीक है, मधु प्रांजल जी, सोनम जी, रेखा जी तड़के, है ना, और रीनू जी, डॉक्टर मिथिलेश जी, है ना, और डीके गुरु जी, लाली यादव, उमा जी, प्रियंका, प्रदीप जी, किरण आरसी, सभी को धन्यवाद दोस्तों, प्रीति सैनी, लवकुश प्रसाद, हरिओम जी, है ना, महेश सरोज, हेम हेमलता जी, अभिलाषा, डीके मनोज, अन्नू जी, है ना, और कौन है, ममता जी भी हैं, सुमन जी, रेखा जी, रेखा हैं, उदय यादव जी हैं, अजय कुमार जी हैं, सभी को धन्यवाद। वीडियो को लाइक करो और साढ़े पाँच वाली क्लास, पैड वाले सभी साढ़े पाँच वाली क्लास जरूर अटेंड करें, है ना। कल से नाटक अपना प्रारंभ हो रहा है, अपन नाटक को नाटक करेंगे, है ना। एक नाटक निबंध है ना भारतेंदु जी का नाटक, बोले नाटक निबंध किसका है? बोले सर भारतेंदु जी। भारत के लोग बोले सर बहुत नाटक करते हैं, नाटक करते हैं, मंच पर भी करते हैं, बाहर भी करते हैं, अंदर भी करते हैं, नाटक करते हैं, है ना, नाटक करते हैं। तो सोनू जी, है ना, अंजू देवी और डीके गुरु जी, सोनम जी, लता जी, तो नाटक निबंध किसका है? भारतेंदु जी का। अपन ने पढ़ा था ना, नाटक निबंध भारतेंदु जी का है। और कल से अपन नाटक पढ़ रहे हैं अर्शदीप जी, रेखा देवी, है ना, माया गौर जी, डीके गुरु, ममता मेहता जी, सभी को धन्यवाद। सभी लोग पढ़ते रहें, है ना। रीनू, अर्चना, हेमचंद्र सिंह जी, अनिकेत जी, very good Aniket new news, सभी को धन्यवाद। आज के वीडियो के लिए साथियों इतना ही, है ना। लाइक जरूर करते रहें, शेयर जरूर करें सोनम जी, है ना, और पढ़ते रहें हरजेश उपाध्याय और विवाह सर्वेश, ठीक है, सभी को धन्यवाद। अंजू देवी, लता जी, ममता जी और नामवीर सिंह जी, बहुत बढ़िया, धन्यवाद। जय हिंद।